आज दा जड़ा दिन है, आज, सारे पंजाब नूँ, पंजाब वाशिया नूँ, देश विदेश देविच जो रह रहने, थोड़ी सी खुशी होई होगी, कि इसरी अकाल तक्त सहाब ते, जो फैसला आया है, और जो आज दी करवाई होई है, उस देविच, जिड़े दोसी जिड़े जना नूमें दोसी परिवार बोल रहा हुंदा सी, दोसी परिवार ने आपना जुर्म कबूल कर लिया है, एक एक चीज, जो असी तपतीश देविच किती सी, कैप्टेन साहब दी लीगल टीम होगे, जाउना दी पॉलिटिकल टीम होगे, उना ने साड़ी रिपो रिपोर्ट सीगी, वो कोई रिपोर्ट नहीं सीगी, एक चार सीट शीघा, और चार सीट थे मांजोग जावजन दे विच देती होई शी। और जो खारीज करवाई गई उद्वोफी रिपोर्ट किथे पर शीिज फारीज की थे PROD लिया के देख लिया जावे, क्यों ज फरीद कोट देविच पेया है, बगैर उसनों बेखे होए, कैस तरीके देनाल इनसाफ हो सकता है, ऐस करके, देखो, इनसाफ दा कतल होया, वो भी गुरुगरंच साहिव जीदी ब्यादवी दे केस देविच, गोली कांड दे केस देविच, ऐस करके मैं किया कि नहीं, हुन ऐस सिस्टम देविच, IPSD नोकरी, नहीं करनी है, और एस सिस्टम नों बदलना है, मैं सिस्टम नों बदलन वास्त है, IPSD नोकरी छड़ी सी, लेकिन आज, जो फैसला आया है, मैं भी एना लोका देनाल पूछगिच किती सी, सरदार सुखवीर सिंगी बादल, सरदार परकार दो मेरे तो उपर, उन्हेंने आज तक कोई केस डारी नहीं लिखिया और एचीज मैं पंजाब दी बिधान सभा देविच, जिकर कर तुकिया हूँ, आज जो कबूल नामा होया है, एक एक गुनाह, जो कबूल किता गया है, वो एक जिस्ट है, एक समरी है, वैसे ता है, एक ब्याद भी क्यों करवाई गई, प्रोटेस्ट क्यों होया, प्रोटेस्ट क्यों होया, प्रोटेस्ट करके होया, क्योंकि गुरु गुरंज साहब जिदी ब्याद भी होई, एस तो अलावा, एक मुभी रिलीज कराई गे शिगी, पंजी अक्तूबर नू, पंजी सितंबर न है और यह दालट दे विच भी है यह हर पास है और सरकार दे कोल भी है पुलिस डिपार्टमेंट दे कोल भी है साधे वकील साइवान दे कोल भी है जो मैं आज लेंगा आज तुसी देखो एक एक चीज दे विच है कि माफी जदो दिती गई तो किन्य पैसे लगाये गई कोट मंगा के पढ़ दे एक लाइन तुसी दस दे की केडी लाइन गल्थ है फिर एक लाइन भी गल्थ मिले तुसी क्वेस कर देंदे करा देंदे मैंनू कोई अतिराज नहीं सी तहां देखो एदेविच भी यही जिकर है कि एनना ने लखा रुपे खर्च किते और एदेव तो ही एस सारे लोग डर गए एस तुलावा देखो हर चीज यह देविच है हरे चीज जेसना 24 सितंबर नो पाड़न किता गया माफी दिता गया माफी नामा किसने लिखिया सी सरदार तरलोचन सिंग जी दामे बयान लिखिया और उनना ने भी तैईद किती है एस समन्दिव देखो जथेदार इकबाल सिंग जी जो तक्त स्री पटन साहिब जे जथेदार संद उनना दा बयान भी है उनना ने सारा कुछ विश्तार पूर्बक हत लिखे तो उनना दा बयान है कि कैस तरीके दिन आल 24 सितंबर नो माफी दिती गई शी एस सारा चीज शबूत है और इस F.I.R. सिगा 2007 दा 2007 F.I.R. कैस तरीके दिन आल खारिच करवाया गया क्वेस्ट करवाया गया 2012 दा एलेक्शन आ रहे है शी तो उस एलेक्शन तो पांच दिन पहिला कैस तरीके दिन आल वो F.I.R. देविच कैंसिलेशन दिता गया एदेविच गौर्ड करनवाली गल है कि ज इस तो बाद एक ठानेदार एक ऐसे तो कैंसिलेशन लिख रहा है 2012 दे एलेक्शन तो पांच दिन पहिला है ऐस सारा देखो सबूत है एक एक चीज एदेविच दिता होया है ऐस दे नाल सारे गवाहा दे बयान प्लस जिनने भी सबूत सिगे तो मैं बार-बार कह रहे हैं कि सारांस है एक कोई रिपोर्ट नहीं है सारांस है एक प्लस है घर क्उस दिन गुप्री चिली कि इस तरीके दिनाल बेद्भी और हर चीज एаем मैं दों भी किया से तूसी मेरा 13 अपरील 2021 प्स से फेस्बूक पोस्ट देख सकते हो जिस दे बिच मैं किया सी कि मेरी अपील गुरु गबिन सिंग जी दी अडालत देविच चल रही है मैं रख दिती है और ओस अडालत तो ही मैंनों उमीद है मैं ये भी बार-बार बोल रहां कि ओस अडालत देविच रोजाना तौरते सुनवाई चल रही है आज भी जो लोग S.K.S. देनाल जो कुछ भी कर रहे हैं वो सारा चीज भी सुनवाई अधीन है और बहुत चंगे तरीके देनाल ये तो एक ट्रेलर है मैं यही कहाँगा कि आज जो श्रीयकाल तक साहिप ते जो कुछ होया है एक ट्रेलर है जो इसतरा चीज बोलते हैं ना कि आगे आगे देखिया होता है क्या आगे आगे होड़ कुछ होना है बहुत कुछ होना है और हर सचाई सामने आऊने है और वो हर चहरे तो उनकाब उठ जट जाना है जैस जैस ने जो जो करतूत किती लेकिन जदों कॉंग्रेस दी सरकार सीगी उदों भी मेरे ते बहुत तसद्द किता गया जदों साड़े मुख मंतरी पगवंत मान बने एना ने तो तसद्द दी हद कर दिती यह परमात्मा दी किरपा है कि मेरी साह चल रही है और बहुत सारियां गला ने जो मैं दसंगा एना दे नाल में जाके दो-तीन बारी मुलाकात किती एना दे रेजिडेंस ते भी बिधान सभादी बिच चिठियां ने मेरे कोल चिठियां पईयां ने हर चिठिधी कापी जो मान जोग मुख मंतरी साहब नों में देती क्यों क्योंकि तुसी चौबी कंटियां दे गल किती सी तो एक बारी भी तुसी उचित नहीं समझा कि मेरे नाल तुसी गल करो जैस दिन मेरी ज्वाइनिंग होई सी यूटूब ते भी है हर एक थाते है फेस्बुक ते है कि जैस दिन मेरी ज्वाइनिंग होई सी पगवंतमान साहब ने केजरिवाल साहब ने एक कहा सी कि असी बरगारी देके इस दिविच इनिसाफ दे मांगे सबूत दे तोरते हैं उनना ने एक कहा कि देखो जैस अफसर ने इनक्वारी किती है वो अफसर हुन साड़े नाल है तो ए अफसर आपनी कलमी हुन इनसाफ देगा इस करके तुसी बिश्वास करो कि असी इनसाफ दे मांगे पगवंतमान साहब ने 21 जून 2018 अमरिज सर्दे सर्केट हाउस देविच ए गल कही सी और उसी सारे लोकाने उस चीटे विश्वास कर लिया लेकिन पगवंतमान साहब जदों तो मुख मंतरी बने 16 मार्च 2000 बाई एना ने एक बारी भी उचित नहीं समझेया कि मेरे नाल गल कर दे जदो मैं गया एना दे को दो-तीन बारी मैं गया हूँ बिधान सवाद भी चे भी ते एना दे रेजिडेंस थे भी मैं केद्रिवाल साहब ने भी मिल लिया ऐसे संबंद भी मैंनों कोई ओधा नहीं चाहिदा सी निम्हें कुछ नहीं चाहिदा सी लेकिन एना ने भी जो काम कैप्टन अमरिंदर सीजी ने किता उस नालो सो गुना एना लोका ने किता तसद्द भी किता मेरे ते वो तसद्द बयान नहीं किता जा सकता है मौका आउन दो मैं एक एक तसद्द भयारे रहीं हरे रहे रहे हैं हाई कोट होएं सुप्रेम कोट होएं फरीद कोटी अदालत होएं जहां परीद कोट होम जीला अदालत चंडी घर्दे विच केश तबदिल हो चुके ने मैं आपने नीजी वकील सही बांदे नाल मैं इना के साधी पहरवाई कर रहा हूँ मैं जो अदालता ने, कनूनी अदालता इत्थे भी साधी पहरवाई एस करके चल रही है कल होके दखो जाना सार्याने है जदो ऐसी जाए तो जदो गुरुगविन सिंखिदे सामने जाए तो यही कहान की हाँ जी तो उसी उत्थो भी लडाई लड़के आये हो मैं नूँ पता है कि एस लडाई दे विच मैं जीत नहीं सकता है लेकिन मौल लडाई लडानदा है तो ऐसी लडाई लडाँगे हर तरीके दिना लडाई लडाँगे है पावे इनसाफ मिलना है गुरु गोबिन सिंग्जी दी अडालतों लेकिन ए सारी लडाई चल दे रहनी है और आज थाबित हो गया कि जो साधी रिपोर्ट नो खारिज कर और तो रिपोर्ट मंगा आगे पड़ी भी नहीं गई के दे विच की खराबी है नहीं जो ओडर आया है खारी जोंदा वोजे विच कोई इस तरीके दिगल लिखी गई है के दे विच की खराबी है केडी लाइन गल्थ है आज साबित हो गया सब कुछ दोसिया ने कबूल कर पंजाब वासीया वास्ते पंजाबियां वास्ते नाम लेवास संगतां वास्ता एक ठोरी सी एक रहत दि उमीद बढ़ए है इंसाफ हो रहा है और इसफ़ाफ सारा तलब करवाओगे आपनी SIT नो कहके ते सारा कबूल लमा तुसी केस फाइल ते लेया के अदालत दे बिछ दोगे जैकर तुसी देंदे हो तो मैं कहांगा कि हाँ आज भी तुसी मतलब इस केस देनाल जा कुछ भी चाहे केस खराब हो गया तुसी करोगे तो सनुचंगा लेगा नहीं कर दे हो तो जो कैपिन साहब ने किता तुसी भी वह रात है वह रात हो बहुत दूर और बहुत आगे तुसी जा चुके हो एक होर देखो सरम वाली गल है साड़ेवास के बहुत सरम वाली गल है कि दिल्ली दे एक MLA हामादी पाटी दे मलेर कोटला दे वीच ए मलेर कोटला दे वीच एक MLA साहब नों सजा दिती गई है MLA साहब दोसी करार दिते गए ने आमादी पाटी दे ने मैं आमादी पाटी दे लीडर साहब दे ना गल करन दी कोशिश किती है हले गल नहीं होई है लेकिन मैं गल बात जारी रखांगा कि की 2016 दे वीच जो मलेर कोटला दे वीच पवित्तर कुरान सरीफ दा जो कुरान सरीफ दे बैद भी होई है जेकर दिली दा एक MLA करवा रहा है तो ऐसी की सोचिए और किसे दा बयान नहीं आया और किसे पाटी दा किसे लीडर दा बयान नहीं आया कांग्रेस, बीजेपी, एकाली दल, आमाधी पाटी किसे ने कोई बयान नहीं दिता लेकिन आ देख लो जेकर साड़ी पाटी दे MLA इस तरह करनगे तो लोग के इस तरह साड़ी पाटी दे विश्वास करनगे है असी था आये सी के एक बद ऐसी की करना हैे हम क्या करने आय थे और क्या करने लगए ए इसारा कुछ देखो जिकर इसी नहीं कर दे हाँ ते जनता करने दे nam किसे दी गुलाम नहीं है, ना आटा डाल दी गुलाम रही है, ना कोई बिजली दी गुलाम रही है, ना कोई एक हजार उपय दी गुलाम रही है, ए जनता स्वतंत्र है, और जनता आपने हिसाब देनाल केशनु शिहासन ते बिठाऊना है, केशनु शिहासन तो चक के बाहर एसब जनता सुप्रीम होंदी है तो असी जन हित देविच काम करांगे और दुबारा में कहना है कि पामे पगवंत मान जी तुसी जिन्ना मर्जी तसदद कर लो असी मोह तोड़वा जवाब देवाब देवागे जिन्नी ताकत है जिन्नी ताकत असी रहन वास्ते तुसी मजबूर किता है तो रहांगे, लेकिन ऐसाधी लडाई गुरु गुरंसाब जी तेदी है याज़गी रहेगी और आसी हर तरीके दनाल हर तोड़े वार्दा मुकाबला करांगे और इनसाफ मिलना ही मिलना है और इस तो बाद भी आगे मैं तोनु दसांगा कि हाँ एक एक एदेविच पक जो है और हर तथ नू सामने अशी लेके अमाँगे कैस कैस दी की की करतूत है मान साहब ने किया सी पंजाब दी विधान सवा देविच की ब्यादवीदे केस देविच नमे तथा हुने ने मैंनु तेही लग रहा है कि नमात थ यही आगया है मलेर कोटला देविच आपनी पाटी दा विधायक दिलीदा कनभीट हो गया उन्णू सजा मिल गई मेनू यही लग रहा है कि नमात थ है एक तुसी देखो लोका दे सामने आओं लोग का आदे सामने आके सचाई दसो कोई भी गुलाम नहीं है ना मैं गुलाम हाँ ना पंजाब दी जनता गुलाम है तुसे आमने सामने आओ ठीक है और जो तुसे बैक तो वार कर रहे हो सटेते ए वार बंद करो क्योंकि इंसाफ तो गुरुगबिन सिंग्धिद्या दालत दे बीच होना है और वो इंसाफ करकर रहनगे और हर परिके देनाल इंसाफ होगा और वो इंसाफ जो होगा दुनिया देखेगी एना सब्दा देनाल तोड़ा सारे अंदा बहुत बहुत तनवाद वाई गुरुजजगा कालसा वाई गुरुजजगी पता